हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, नमस्ते। कैसे हैं आप सब? आशा है आप सब स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे न्यू ब्लॉग में। तो दोस्तों, हो चुकी है सुबह की शुरुआत। आज है दो अप्रैल, दिन है मंगलवार का और सुबह का समय हो रहा है। तो सुबह के लगभग साढ़े सात बज रहे हैं। तो ब्लॉग की शुरुआत हो रही है खाना बनाने से और इधर बंदर भी आ चुके हैं, चारों तरफ बंदर बैठे हुए हैं। और इधर हमारी ननद जी भी आ गई हैं खाना बनवाने के लिए, क्योंकि बंदर बैठे हुए थे। तो साथ में हमारी ननद जी भी आई हैं और सुबह के जो भी काम थे वो सारे काम हो चुके हैं, बस अब खाना बनाने के काम बाकी रह गए हैं। और नहा चुके हैं, पूजा भी हो चुकी है। और इधर आज हम बनाएंगे आलू फूल की सब्ज़ी। तो आलू फूल और टमाटर सभी चीज़ें एक में ही मिक्स करके बनाएंगे। तो यहाँ पर सारी तैयारियाँ भी हो चुकी हैं, बस सभी चीज़ें लेकर आ चुके हैं। और पहले थोड़ा सा हम फूल को फ्राई कर लेंगे, तो थोड़ा सा तेल मैंने डाला है। पहले हम फूल को फ्राई करेंगे, उसके बाद में ही जो भी मसाले हैं वो भूनेंगे। तो इन दिनों में कुछ सब्ज़ी जो है ना कि आलू की हो या कुछ भी सब्ज़ी हो, कुछ अच्छी नहीं लगती है, क्योंकि इस समय नई सब्ज़ी कुछ खाने का मन होता है, लेकिन नई सब्ज़ी नहीं आ पा रही है। तो आरोही के पापा ने कहा कि पहले फूल को फ्राई कर लेना, उसके बाद में बनाना, और वो भी सूखी सूखी सब्ज़ी बनाना, क्योंकि उनको तो बिल्कुल भी सब्ज़ी, कोई भी सब्ज़ी बनाओ उनको बिल्कुल भी पसंद नहीं आती है। तो ये कुछ दिन इस तरीके के हैं, क्योंकि हवा भी इन दिनों में बहुत तेज़ चलती है और जब होली निकल जाती है उसके बाद में हवा चलती है और कुछ भी अच्छा भी नहीं लगता है। जब तक त्यौहार नहीं आता है तब सोचते हैं कि त्यौहार है, त्यौहार है, तो काम में भी लगे रहते हैं और भूख प्यास भी खूब लगती है, लेकिन त्यौहार के बाद में फिर ऐसे ही भूख वूख लगती है। तो यहाँ पर बस मैंने फूल को फ्राई कर लिया है और अब टमाटर कट कर लेते हैं। हल्दी मिर्च तब तक मैंने जो भी मसाले थे वो सारे मसाले मैंने भुनने के लिए डाल दिए हैं। तो अच्छे से हमारे सारे मसाले भुन जाएं, उसके बाद में जो सब्ज़ी है उसको डाल देंगे। तो आलू की सब्ज़ी तो बस सिंपल तरीके से ही बनाते हैं। बस मैंने फूल को आज फ्राई कर लिया है। वैसे कभी-कभी फूल को फ्राई करते हैं, हर बार बनाते हैं तब नहीं फ्राई करते हैं। और इधर मैंने फूल और आलू को साथ में ही डाल दिया है। तो अच्छे से अब चला देंगे। उसके बाद में थोड़ा सा ही आज पानी डालेंगे, क्योंकि सूखी सब्ज़ी बनानी है। और थोड़े से चावल भी बनाए थे, थोड़ी सी रोटियां सेंकी थी। और रोटियां भी इन दिनों में सभी को पसंद नहीं आती हैं, चावल ज़्यादा ही कुछ सभी लोग पसंद करते हैं, तो थोड़े से चावल ज़रूर बना लेते हैं। और आरोही जाएगी स्कूल, तो आरोही के लिए खाना अब जो है ना कि आरोही के पापा ले जाएंगे, क्योंकि इतनी जल्दी से खाना नहीं बन पाया था। अब आरोही का स्कूल जो है ना कि साढ़े सात या आठ बजे लग जाता है, तो आरोही जल्दी से चली जाती है, तो फिर खाना ना तो खा पाती है ना ही लेकर जा पाती है, तो बाद में हम भिजवा देते हैं। कुछ सुबह के टाइम चाय चाय के साथ में कुछ बिस्किट खिला देते हैं या फिर नमकीन दे देते हैं, तो वो खा लेती है।
और इधर मैंने सब्ज़ी छौंक दी है, उसके बाद में हम आ चुके हैं बगिया को, क्योंकि यहाँ पर आप सभी को बताया था कि यहाँ पर हमारा घर बनेगा छोटा सा, जो कि छप्पर वाला घर बनेगा और दीवार भी छोटी छोटी उठाई जाएँगी तो आप सभी को पूरा दिखाएँगे जब बनाया जाएगा। अभी तो बस तैयारी हो रही है तो बाँस कट चुके हैं और आज आरोही के पापा ये जो बाँस हैं उनको चीर रहे हैं। दो या तीन तीन चार टुकड़े कर रहे हैं तो काफ़ी टाइम लग गया था इनको, ये सुबह से ही इस काम में लगे हुए थे, लेकिन अभी तक ये काम नहीं हो पाया है और खाना भी बस सब्ज़ी बन चुकी थी, चावल भी बन चुके हैं, बस अब जो है ना कि रोटियाँ ही सेंकनी बाकी हैं। जब तक हम घर पर गए थे तब तक हमारी सब्ज़ी भी बन गई थी और यहाँ पर ये चीर रहे हैं कुछ इस तरीके से, कई औजार भी लगे हैं, कई गड़सा हैं जो कि हमारे यहाँ इन औजारों को गड़सा बोलते हैं और हितौड़ी है। तो उसी से ये चीर रहे हैं। पापा भी यहाँ पर हेल्प करा रहे थे और बुआ भी हैं, आरब भी हैं साथ में। तो हम थोड़ी देर के लिए यहाँ पर बस आए थे, उसके बाद में चलेंगे घर पर, क्योंकि घर पर बहुत सारे अभी हमारे लिए काम हैं। और यहाँ पर जब बन जाएगा तो बहुत ही अच्छा लगेगा, क्योंकि गर्मियों में यहाँ पर बहुत ही अच्छा लगता है। इस बार पेड़ थोड़े से कट गए हैं जो लिपटिस के पेड़ थे। वैसे तो यहाँ पर छाया रहती थी, लेकिन अब छाया इतनी ज़्यादा नहीं रहती है, तो इसी वजह से मैंने कहा कि यहाँ पर थोड़ी सी जगह में जो है ना कि छप्पर वाला घर बना लो तो अच्छा लगेगा। और यहाँ पर हम लोग दोपहरी में रुक जाएँगे तो भी अच्छा लगेगा। घर में तो बहुत ज़्यादा गर्मी लगती है। आप सभी जानते हैं कि कितना छोटा हमारा घर है, लेकिन जो पीछे वाला घर है वहाँ पर तो सही है, लेकिन वहाँ पर भी जो टीन पड़ी है उसमें बहुत ज़्यादा गर्मी लगती है। और अब तो गर्मी बढ़ रही है, जितने भी दिन आगे आ रहे हैं उतनी ही ज़्यादा गर्मी हो रही है। और किसी किसी दिन सुबह के टाइम ठंडी हो जाती है जब हवा तेज़ चलती है। वैसे तो गर्मी दिन में बहुत ज़्यादा होने लगी है। और इधर अब बस फटाफट से रोटियां सेंकने लगे हैं। ननद जी हमारी रोटियां बेल रही हैं और हम फटाफट सेंक लेंगे। हवा बहुत तेज़ चल रही है, एकदम से जो लपट है इधर से उधर निकल जाती है। तो धीरे धीरे बहुत ही चूल्हा जलाते हैं, लेकिन फिर भी एकदम से चूल्हा जलने लगता है। और इधर हम लोग बातें भी कर रहे थे, क्योंकि यहाँ पर आरोही के पापा भी हैं, बुआ हैं, बुआ भी खाना खा रही हैं, पापा हैं, सभी लोग यहीं पर आ गए थे खाना खाने के लिए। तो यहीं पर सभी के लिए खाना लगा दिया था और हम लोगों ने फिर नीचे जाकर खाना खा लिया था। और इधर फिर हम लग गए हैं अपने कामों में, जो हमारे नीचे के काम हैं। छत पर भी थोड़े बहुत काम अभी छूटे हैं, वो भी करेंगे। उससे पहले जो नीचे के काम है, बर्तन धुलने के, साफ़ सफाई के, वो काम करेंगे। और इन दिनों में थोड़ी सी देरी भी हो जाती है, क्योंकि काम थोड़े ज़्यादा तो नहीं है इतने, लेकिन फिर भी कुछ इन दिनों में अच्छा नहीं लगता है, तो उसकी वजह से थोड़े से धीरे धीरे काम होते हैं। और सभी का यही हाल है, क्योंकि होली के बाद में थोड़ी सी तबीयत ठीक नहीं रहती है। कभी तो लगता है बुखार जैसा चढ़ गया है, कभी तो लगता है कि पैर दर्द कर रहे हैं, तो यही चलता रहता है। और अब हमारी ननद जी की जो कंजिया निकली थी, वो बिल्कुल ठीक है, हमारे कई दोस्तों ने पूछा है, तो अब बिल्कुल ठीक है। सभी, आप सभी ने जो भी चीज़ें बताई थी वो सारी चीज़ें मैंने करवाई थी और शायद उसी से फ़ायदा हो गया है, लेकिन जो दवाई ली थी उससे तो बिल्कुल भी फ़ायदा नहीं हुआ था। और दवाई नंदद जी ने हमारी खाई भी थी, लेकिन उससे बिल्कुल भी फ़ायदा नहीं पता चल रहा था। तो जो ये टटका टोना वाली जो भी चीज़ें होती हैं वो की तो उससे फ़ायदा है। और इधर बर्तन तो धुल गए हैं, उसके बाद में अब इतने सारे कपड़े हो गए हैं, कपड़े भी धुल कर डाल देंगे। और इन दिनों में हम कपड़े तो यहीं पर खींच लेते हैं, लेकिन कपड़े धुलते हैं जो सरकारी वाला नल लगा है वहाँ पर धुलते हैं, क्योंकि नल तो जो ये सरकारी वाले हैं वो आते तो हैं लेकिन कभी-कभी आते हैं, रोज़ नहीं आते हैं। अभी टाइम नहीं बंधा है, टाइम से नल आने लगे तो कोई दिक्कत ना हो पानी की। और यहाँ पर बहुत ही मुश्किल से हम लोग बर्तन धुल पाते हैं और घर के काम कर पाते हैं। कपड़े वपड़े तो हम लोग ज़्यादातर बगिया में या फिर सरकारी नल जो यहाँ पर बगिया को जाते हैं वो रास्ते में पड़ता है, वहाँ पर अगर खाली होता है तो वहीं पर धुल लेते हैं, तो वहाँ पर थोड़ी सी जल्दी हो जाती है। और कपड़े वपड़े धुल चुके हैं, उसके बाद में यहाँ पर आ चुके हैं यहाँ की साफ़ सफाई करने के लिए, क्योंकि सुबह से ऐसे ही बिस्तर छोड़ दिया था। तो मैंने कहा अभी इनको घर ही करके रख देते हैं, जो कम्बल पड़े हैं और जो चादर है इसको भी दोबारा से हम बिछा देंगे अच्छे से। आरोही के पापा जो है ना कि जल्दी से उठ गए थे, लेकिन आरोही थोड़ा सा लेट उठती है तो इसी वजह से छोड़ दिया था ऐसे ही सभी चीज़ें, बस मच्छरदानी निकाल दी थी, उसके बाद में ऐसे ही सभी चीज़ें छोड़ दी हैं। और यहाँ पर आज हम थोड़ी सी साफ़ सफाई भी करेंगे, पोछा लगा देंगे और बाहर जो थोड़ी सी जगह कच्ची वाली छूटी है वहाँ पर थोड़ी सी हम लिपाई भी करेंगे। उस दिन मैंने पुताई की थी तो वहीं पर आज हम लिपाई भी थोड़ी सी करेंगे, लेकिन सुबह से नहा तो लिए थे तो लिपाई उपाई करने का बाद में मन नहीं ज़्यादा होता है, लेकिन फिर भी हम कर देंगे क्योंकि साफ़ सफाई और जो लिपाई पुताई है पहले से ही कर लो तो थोड़ा सा ज़्यादा सही रहता है। और उस दिन भी जब मैंने रसोई की पुताई की थी तब भी हम नहा चुके थे, उसके बाद में मैंने पुताई की थी। और यहाँ पर बस लगा देते हैं पोछा और उसके बाद में बाहर की जो थोड़ी सी ईंटें बिछी हैं वहाँ पर भी आज हम पानी डालकर थोड़ा सा धुल देंगे। और जो ये हमारी अलमारी रखी है अभी सही से नहीं सेट हो पाई है, क्योंकि यहाँ पर थोड़ी सी जो ये फर्श है ये थोड़ी ऊंची खाली है तो उसकी वजह से हिलती है अभी। अगर हम जब खोलते हैं इसको तो थोड़ा सा हिल जाती है इधर से उधर को, तो अभी इसको सेट करना है। तो मैंने आरोही के पापा से रोज़ ही हम बोलते हैं कि थोड़ा सा ये देख लो कि कहाँ पर क्या है, वहाँ पर थोड़ी सी चीज़ कुछ नीचे की साइड में लगा दो। एक तरफ तो लगाया है पुट्ठा, लेकिन उससे भी सही नहीं हो पा रही है। तो किसी दिन जब भी उनको फुर्सत मिलेगी तब वो ये काम करेंगे। और वैसे तो कपड़े वपड़े मैंने सारे सेट कर दिए हैं और जो मैंने चप्पल रखी थी इसमें वो मैंने निकाल दी है। और इधर अंदर का पोंछा लग चुका है, उसके बाद में यहाँ पर पानी डालकर अच्छे से ये ईंटें धुल देते हैं। अब की बार मैंने काफ़ी दिनों के बाद ये ईंटें धुलने के लिए जा रहे हैं।
और इस वजह से नहीं धुलते हैं क्योंकि इधर साइड में कच्ची जो है ना कि मिट्टी मैंने लगाई है और ऊपर से पुताई उताई भी की है तो अच्छा नहीं लगता है इधर साइड में कीच हो जाती है। तो आज मैंने कहा कि अभी हम लिपाई करेंगे, उससे पहले ही आज धुल देते हैं और बाद में लिपाई कर देंगे तो अच्छे से सूख जाएगी। और इधर फिर हम बगिया को गए थे थोड़ी देर के लिए, गोबर लेकर आए हैं। वहाँ पर सभी लोग ये लोग थे क्योंकि इन दिनों में बुआ जो है ना कि बगिया में ही कपड़े वपड़े धुलती हैं और हम लोग भी धुलते हैं, लेकिन इतना ज़्यादा नहीं, फिर भी हम लोग भी धुल लेते हैं। बुआ तो रोज़ ही धुलती हैं कपड़े वहीं पर। और वहाँ पर थोड़ा सा जो है ना कि अच्छा लगता है। धूप तो आ जाती है, लेकिन इतनी जल्दी से धूप भी नहीं आती है। थोड़ा सा ज़्यादा टाइम जब हो जाता है तो धूप वहाँ पर एकदम से सामने लगती है। और इधर बस इतने में ही लिपाई करेंगे। घर में तो लिपाई हो चुकी है, हमारी ननद जी ने लिपाई की है कल शाम को। तो मैंने कहा चलो हम यहाँ पर कर देते हैं सुबह के टाइम। और काफ़ी टाइम हो चुका है, लगभग बारह बज चुके हैं तो इतना टाइम हो चुका है हमारे घर के काम करने में। काफ़ी टाइम लग जाता है जब घर के काम करते करते। और दिन भी इतना बड़ा होता है, लेकिन फिर भी काम करते करते ऐसे निकल जाता है कि कुछ पता ही नहीं चलता है। अब तो दिन काफ़ी बड़ा होने लगा है। कुछ लोग तो बोलते हैं कि हम पूरा दिन बैठे रहते हैं तो दिन जो है ना कि काटे नहीं कटता है और हमें तो पता भी नहीं चलता है कि दिन कैसे निकल जाता है। इतने सारे काम ही हो जाते हैं छोटे से बड़े लेकर। और जो भी काम पड़े होते हैं वो भी सोचते हैं कि चलो कर देते हैं और पूरा दिन फिर और क्या करेंगे क्योंकि और कुछ काम भी नहीं है। तो यहाँ पर बस हो चुकी है लिपाई, बस थोड़ी सी लिपाई बाकी रह गई है तो बस मैंने जल्दी जल्दी से लिपाई, हाथ से ही आज लिपाई की है और बहुत ही अच्छे से लिपाई हमारी हो गई है। और आप सभी दोस्तों को तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी बहुत प्यारे प्यारे कमेंट करते हो, हमें बहुत अच्छा लगता है। इसी तरह आप सब हमारे चैनल से जुड़े रहिएगा, अपना प्यार और सपोर्ट बनाए रखना। जो दोस्त हमारे चैनल पर न्यू आते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लिया करें। एक हमारी दीदी हैं काजल दीदी, वो दीदी भी हमारे ब्लॉग बहुत पसंद करती हैं और बहुत प्यारे प्यारे कमेंट करती हैं। और एक हमारी दीदी ने कमेंट किया था कि जो आपकी साड़ी, जो साड़ी का पल्लू है ये कटा हुआ है, ये कैसे कट गया है, तो ये आरोही ने काटा है और हमें बिल्कुल पता भी नहीं चला कि किस कैसे इसने काट दिया। तो उसमें बस सिलाई डालने वाले हैं, हम डाल लेंगे अच्छे से तो वो बन जाएगी। और इधर फिर हो चुका है दोपहरी का समय, लगभग दो बज गए हैं दिन के। तो अब हमारा बन रहा है दोपहरी का खाना, क्योंकि सभी को लगी है भूख। सुबह के टाइम खाना बनाया तो था लेकिन इतना ज़्यादा नहीं बना पाया था, हवा भी बहुत तेज़ चल रही थी, तो मैंने कहा चलो दोपहरी में कुछ बना लेंगे जब सभी को भूख लगेगी। तो आज हम बनाएंगे दोपहरी में तहड़ी। तो आलू छील लिए हैं, आलू हमारे देवरानी जी छील रही थी तो उसी से मैंने ले लिए हैं। और इधर चावल बीन लिए हैं, बस सारी तैयारियां कर ली हैं, बस तहड़ी को छौंक देंगे।
और इतने टाइम वैसे तो हम लोग पहले ठंडी के दिनों में छत पर बना लेते थे, लेकिन अब वहाँ पर बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है दोपहरी में खाना बनाना। हवा भी बहुत तेज़ चलती है और गर्मी भी लगती है। तो अभी तो हम लोग दो चार दिन तो छत पर हम लोगों ने बनाया था दोपहरी में खाना, लेकिन अब बहुत ही मुश्किल हो जाता है। तो मैंने कहा चलो यहीं पर जल्दी से बस बना लेते हैं। और काफ़ी टाइम भी हो गया था, इतने टाइम तक तो बन जाती तहड़ी तो सभी लोग खा लेते, लेकिन थोड़ा सा ज़्यादा ही टाइम हो गया था। काम ही इतने सारे हो गए थे कि करते करते इतना टाइम हो गया। और यहाँ पर बस मैंने छौंक दी है तहड़ी, पानी डाल दिया है जितना ज़रूरत है, और बाकी का पानी ज़रूरत पड़ेगा तो हम बाद में डाल देंगे। और इधर हमारा अदहन अच्छे से खौल चुका है, अब डाल देते हैं चावल। चावल मैंने पहले से ही बीन कर अच्छे से रख लिए थे और थोड़ा सा पानी अगर कम पड़ेगा तो और भी बाद में मैंने कहा डाल देते हैं थोड़ा सा, अच्छे से चावल पक जाएँ और बस ढककर रख देंगे। और अब तब तक हम लोग तब बातें आते करेंगे, तब तक हमारी तहड़ी बनकर तैयार हो जाएगी। और इधर हमारी तहड़ी बनकर तैयार हो चुकी है, सभी के लिए थालियाँ लगा दी हैं और आरोही के लिए प्लेट में लगा दी थी, छोटी वाली प्लेट में। और थोड़ी सी थालियाँ कम पड़ रही थी तो एक प्लेट में ये लगाई है, तो सभी के लिए बस लगा ली है। पापा भी हैं, आरोही के पापा तो दुकान पर चले जाते हैं तो वो तो अब शाम के टाइम में आएंगे, तब तक हम सभी लोग खाना दोपहरी में खा लेंगे। उनके लिए आज दोपहरी में, दोपहरी के लिए खाना जो है ना कि बांध दिया था तो उन्होंने वहीं पर खा लिया होगा। और इधर आप सभी से हम मिले हैं शाम के लगभग साढ़े चार बजे के टाइम। तो छत पर हम लोग आए हैं, खाना चढ़ चुका है, सब्जी हमारी बन रही है और ननद जी हमारी आरब को खिला रही हैं, क्योंकि इतने टाइम हमारे देवरानी जी खाना बनाती हैं, हम भी साथ में बनवा लेते हैं। ऐसा नहीं है वो भी सुबह के टाइम बनवा लेती हैं तो हम भी बनवा लेते हैं शाम के टाइम में, लेकिन वो भी ब्लॉग बनाती हैं तो इसी वजह से आप सभी के साथ में हम शाम का काम कुछ भी शेयर नहीं करते हैं ज़्यादा। और यहाँ पर आटा आ चुका था चक्की से, तो मैंने कहा आटा भी रख देते हैं टंकी में, नहीं तो कुत्ते उत्ते आ जाते हैं या फिर बंदर आ जाते हैं। तो बस तुरंत से मैंने आटा को कर दिया है टंकी में। और यहाँ पर थोड़े से रखे हुए थे बर्तन, वो भी सेट करके अच्छे से रख देंगे। तो शाम के टाइम में भी काम हो जाते हैं, लेकिन फिर भी सुबह के इतने काम नहीं होते हैं। सुबह बहुत सारे काम होते हैं, शाम को उससे थोड़े से कम काम होते हैं। और एक हमारी दीदी ने कमेंट किया है, वो है पाकिस्तान से, तो उन्होंने कमेंट किया है कि आप लोग हिंदी बोलना और लिखना बहुत ही अच्छे से जानते हो, लेकिन हमें हिंदी बोलना भी नहीं आता है और हिंदी लिखना भी नहीं आता है। आपके ब्लॉग हमें बहुत अच्छे लगते हैं, तो बहुत बहुत धन्यवाद दीदी। इसी तरह आप सब हमारे चैनल से जुड़े रहिएगा, अपना प्यार और सपोर्ट बनाए रखना। और कई दीदियों ने हमारे कमेंट किया है कि आप जो Instagram पर रील डालती हो वो यूट्यूब पर भी डाला करो। तो जी दीदी देखो, सोच रहे हैं कि डालेंगे, लेकिन आप सभी अगर हमारे शॉर्ट वीडियो देखना पसंद करते हैं तो आप सभी Instagram को ज़रूर फॉलो कर लें। और इधर आज हम कुछ अलग ही काम करने लगे हैं, क्योंकि ये हमारे जो है ना कि मायके में जो हमारी भतीज बहू है उसने दिया था टोपा हमें बिनने के लिए, काफ़ी दिन हो चुके हैं। तो मैंने कहा चलो बिन देते हैं, टाइम तो वैसे नहीं मिल रहा है तो इसी की वजह से ये रखा है। लेकिन आज मैंने कहा इसमें छोर डाल देते हैं तो धीरे धीरे हम बना लेंगे। वैसे तो यह लगभग एक दिन या डेढ़ दिन लगेगा इसको बनाने में, क्रोशिया से बहुत जल्दी से बन जाता है, लेकिन हमें टाइम नहीं मिल पाता है तो इसी वजह से हम नहीं बना पाते हैं। और अब मैंने छोर डाल लिया था और बस रख दिया है दो चार सिलाई बुनकर। अब हम कल बिनेंगे या फिर शाम के टाइम में बिनेंगे, क्योंकि शाम के टाइम में थोड़ा सा टाइम निकाल कर इसको बना देंगे तो जल्दी से बन जाएगा। और इधर हमारा खाना बन चुका है, सभी लोग खाना खा भी चुके हैं, घर के सारे काम भी हो चुके हैं। बस अब chulhe ki putai बाकी है, तो मैंने कहा चलो अब chulhe ki putai भी कर देते हैं। और अगर इतने टाइम पुताई ना करो फिर सुबह के टाइम करनी पड़ती है, तो आज मैंने कहा चलो शाम के ही टाइम में कर देंगे। अब कोशिश करेंगे कि शाम के टाइम में ही chulhe ki putai कर दिया करेंगे, तो अच्छे से जो है ना कि पुताई भी सूख जाती है और सुबह की चिंता भी ख़त्म हो जाती है। फिर सुबह सुबह पुताई करो, यहाँ पर साफ़ सफाई करनी होती है, काफ़ी काम हो जाता है और नीचे भी साफ़ सफाई करनी होती है। तो आज मैंने शाम को ही यहाँ पर पुताई कर दी थी, तो अच्छे से पुताई भी सूख गई थी, थोड़ा सा चूल्हा भी गर्म ही था। और आज के लिए दोस्तों बस यहीं तक। आज का ब्लॉग हमारा कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना। आज के लिए आप सभी दोस्तों को नमस्ते।